ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube Channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको पुत्र प्राप्ति का बहुत ही अच्छा उपाय बता रहा हूँ। इसके सेवन करने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी और साथ ही आपकी पुत्र की मनोकामना पूरी होगी। निसंतान दंपति को संतान प्राप्ति का महा उपाय। सुबह सुबह खाली पेट सबसे पहले आपको एक चीज का सेवन करना है। किस चीज का? ध्यान से सुने। घर में पारद शिवलिंग ला करके रख लें। पारद शिवलिंग घर में ला करके आपको रखना है। अब पारद शिवलिंग की प्रतिदिन आपको पूजा करनी है। पहले आपको स्नान करना है, स्नान के बाद में सूर्यदेव को अर्घ देना है। प्रतिदिन का आपको नियम बनाना है, सूर्यदेव को अर्घ देने हैं। फिर आपको लड्डू गोपाल जी की पूजा करनी है। लड्डू गोपाल जी की नियमित रूप से आपको पूजन करना है। लड्डू गोपाल जी की जब आप पूजा कर रहे हो, जब आप लड्डू गोपाल जी की पूजा कर रहे हो तो उस समय आपको तुलसी के पत्ते, तुलसी का एक पत्ता भगवान के सामने अर्पण करना है अपनी मनोकामना बोल करके। उसके बाद में आपको पारद शिवलिंग की पूजा करनी है। पारद शिवलिंग का अभिषेक करना है गंगा जल से। फिर आपको बेलपत्र, एक बेलपत्र और ग्यारह चावल के दाने शिवलिंग पर चढ़ाने हैं। भगवान कृष्ण के सामने आपको एक फल चढ़ा देना है और तुलसी का पत्ता अर्पण कर देना अपनी मनोकामना बोल करके। जब आप भगवान शिव की पूजा कर रहे हो तो उस समय नंदी के कान में आपको जरूर बोलना है। नंदी जी ना हो तो आप भगवान शिव की पूजा करें और सोमवार के सोमवार मंदिर जाकर के नंदी जी के कान में अपनी मनोकामना बोल करके जरूर आए। उसके बाद में आपको क्या बनना, प्रतिदिन अगर खीर का प्रसाद बना सके तो आप बना सकते हैं, नहीं तो आप हफ्ते में सोमवार की सोमवार खीर का प्रसाद बनाएं। सोमवार की सोमवार खीर का प्रसाद आपको बनाना है और वह उसका भोग लगा करके वह खाना है। लेकिन नियमित रूप से प्रतिदिन जो भगवान के सामने आपने केला अर्पण किया है और तुलसी के पत्ते अर्पण किए हैं और जो ग्यारह चावल के दाने आपको आपने शिवलिंग पर अर्पण किए हैं, उनको आपको प्रतिदिन खाली पेट खाना है। खाली पेट का नियम बना लें। तुलसी का पत्ता हाथ में रख करके भगवान के सामने आपको निवेदन करना है, प्रभु हमारी ये मनोकामना पूरी हो। उसके बाद संतान गोपाल मंत्र का जाप करें। भगवान के सामने ये चीजें अर्पण कर दें। भगवान के सामने आप ये चीजें अर्पण कर दें, फल और तुलसी का पत्ता, दीपक जलाएं, उसमें दो लौंग आपको डालनी है और चावल शिवलिंग पर आपको अर्पण करने हैं। तो ये आपको नियमित रूप से इकतालीस दिन कम से कम करना है। इकतालीस दिन नियमित रूप से आपको ये करना है। देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। यह उपाय गुप्त रूप से करना है, किसी को इसके बारे में बताना नहीं है। जब आप ये उपाय करेंगे तो बहुत जल्दी आपको संकेत मिलने शुरू हो जाएंगे।
और भगवान की कृपा से सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी और आपकी पुत्र की मनोकामना, संतान की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। कई साल बीत जाते हैं वो इनको संतान नहीं मिल पाती, संतान का सुख नहीं मिल पाता है, तो आप नियमित रूप से ये उपाय शुरू कर दीजिए। भगवान के सामने ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है, कृष्ण जी के सामने संतान गोपाल मंत्र का जाप करना है। उसके बाद में आपको वो प्रसाद खाना है। उसके दो घंटे बाद आप कुछ भी खाएं, इस चीज का ध्यान रखें। वीडियो को शेयर करें।